क्वेश्चन है हमारा, जिसमें हमें एक रेक्टेंगल दे रखा है, उसके ऊपर एक सर्किल बना हुआ है, इसमें कुछ नंबर लिखे हुए हैं और इसमें दो क्रॉस लाइनें हैं जिसमें भी कुछ नंबर लिखे हुए हैं और हमें एक क्वेश्चन मार्क की जगह चार ऑप्शन गिवन है, इनमें से हमें आंसर फाइंड आउट करना है। तो कैसे सोल्व करेंगे? तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें सेवन और टू का कुछ कॉमन देखते हैं। तो सेवन और टू में आपको कॉमन दिख रहा होगा, अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा हमारा? फोर्टीन आ जाएगा। इसी प्रकार से आपको टू और फिफ्टीन में भी कुछ दिख रहा होगा, अगर इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा? थर्टी आ जाएगा। इसी प्रकार से हम आगे देख पाते हैं कि अगर आप सेवन और नाइन को गुणा कर दो तो कितना आ जाएगा? सिक्सटी थ्री आ जाएगा। इसी प्रकार से हम पंद्रह और अगर उन्नीस को गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा? पंद्रह नाम में एक सौ पैंतीस। तो क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आना चाहिए? वन थर्टी फाइव आना चाहिए, जो कि हमारा आंसर नंबर सी हो गया। कैसे सोल्व किया फिर से एक बार देख लेते हैं। टू और सेवन को हमने गुना किया तो कितना आ गया? फोर्टीन आ गया। इसी प्रकार से हमने टू और फिफ्टीन को गुना किया तो कितना आ गया? थर्टीन आ गया। इसी प्रकार से हमने सेवन और नाइन को गुना किया तो कितना आ गया? सिक्सटी थ्री आ गया। इसी प्रकार से हम फिफ्टीन और नाइनटीन को आपस में गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा? वन थर्टी फाइव आ जाएगा, जो कि हमारा आंसर नंबर सी हो जाएगा। काफ़ी इजी वे से सोल्व कर लिया हमने। इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं।